Hello everyone, I welcome you all to a brand new session of Stockers Learn and Earn. चलिए देखते हैं कल मार्केट का मोमेंटम कर सकता है, कौन से स्टॉक्स हम ट्रेड कर सकते हैं और सम सुपर सेटअप्स। तो लेट्स स्टार्ट। पहले अगर हम निफ्टी की बात करें, अगर मैं डे टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाऊं तो निफ्टी एक अपने ट्रेंड लाइन को सपोर्ट कर रहा है और ये जोन निफ्टी के लिए बहुत ही अपना एक क्रूशियल जोन बन चुका है, ये वाला जोन। और अगर और निफ्टी इसके नीचे क्लोजिंग दे चुका है। और अगर मैं इम्पोर्टेंट ई एम एस की बात करूं तो निफ्टी अपने एक बहुत ही क्रूशियल ई एम ए जो कि है ई एम ए फिफ्टी, ये ब्रेक किया और अभी एक डोजी बना चुका है। This will be a indecision candle. Market कल अपने हाई और लो को ब्रेक करता है और अगर तो मैं कहूँगा कि अगर इसको ब्रेक करके ये कहीं ना कहीं नीचे क्लोजिंग देता है ई एम ए फिफ्टी के लिए तो डेफिनेटली हम यस्टरडे लो का टारगेट देख सकते हैं। अगर मैं आपको 15 मिनट्स चार्ट पे दिखाऊं, चलिए अगर 15 मिनट चार्ट पे एनालाइज करें तो डेफिनेटली अगर मैं ये ट्रेंड लाइन हटा देते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। <clears throat> निफ्टी ने निफ्टी कल सारा दिन एक जोन में रहा, ब्रेक करने की कोशिश करी बट ये एक ट्रेंड लाइन से सपोर्ट ले रहा था, उसी से रेजिस्टेंस लेके ये नीचे आया, अपने दिन के लो को ब्रेक तो किया बट एंड में एक बाइंग मोमेंटम मिला और इसी से ये रेजिस्टेंस ले रहा है। दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, पांच बार रेजिस्टेंस ले चुका है और ये डेफिनेटली अपने एक क्रूशियल पॉइंट में है। अगर ये कल इस जोन को और इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है डेफिनेटली हम बाइंग की तरफ जा सकते हैं। हमारा पहला टारगेट रहेगा ई एम ए फिफ्टी और अगर ये ई एम ए फिफ्टी को भी ब्रेक करता है this will be first target and then ये हमारा जो जोन है this will be our second target. अगर मैं बैंक निफ्टी की बात करूँ तो बैंक निफ्टी थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। बैंक निफ्टी ने अपने दिन के हाई को ब्रेक तो किया बट ई एम ए फिफ्टी से रेजिस्टेंस लेके फिर से अपने उसी जोन में घुस गया और अपने दिन के लो को वो टेस्ट कर चुका है। अगर ये कल स्ट्रॉन्ग बाइंग के साथ अपनी E M A two hundred को ब्रेक करता है, क्योंकि हम सब जानते हैं E M A two hundred is king of E M S. अगर इसको ब्रेक करता है तो डेफिनेटली ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा, और अगर इसको भी ब्रेक कर सकता है तो ये हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। इतना एक दिन में तो मिलेगा नहीं, इसको हम एज अ स्विंग ट्रेडिंग भी ले सकते हैं, because अगर ये ब्रेक करता है तो डेफिनेटली 326 पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं है, मिल भी सकता है। तो इसको हम अकॉर्डिंगली प्लान करेंगे। कुछ अब अच्छे स्टॉक्स देख लेते हैं। पहला स्टॉक है हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प एक अपना एक flag and pole type of pattern बना रहा है। गैप अप खुला, ब्रेक किया और ये तब से इसी जोन में होल्ड कर रहा है। ब्रेक करने की कोशिश करता है, E M A two hundred से सपोर्ट लेता है, फिर से अपने उसी जोन में आ जाता है। <clears throat> अब इसको ट्रेड कैसे कर सकते हैं? अगर ये कल ई एम ए फिफ्टी को अपनी ब्रेक करता है, ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। अगर इसको भी ब्रेक करता है, ये हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो E M A two hundred कहीं ना कहीं यहीं पे आ जाएगी, और अगर E M A two hundred को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली हम पॉइंट एटी परसेंट का टारगेट और ले सकते हैं। सेलिंग की तरफ मैं ज़्यादा ध्यान में दूंगा क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक मिडल में है, और अगर ये बाइंग की तरफ जाता है तो पिवट्स का हम टारगेट ले सकते हैं, बट हायर चांसेस कहीं कहीं ना कहीं से यहाँ से सपोर्ट लेके ये नीचे आए, और अगर ये कहीं ना कहीं से यहाँ से सपोर्ट लेके नीचे आने की ट्राई करता है तो हम कहीं ना कहीं यहीं पे बाइंग कर सकते हैं। चलिए अगला स्टॉक देख लें। अगला स्टॉक है हिंदुस्तान यूनिलीवर। काफ़ी एक क्रूशियल लेवल पे है ये, इसके लिए एक जोन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जोन है, और ये एक जोन है इसके लिए जो काफ़ी देर से ये स्टॉक रिस्पेक्ट करता आ रहा है। अगर मैं पीछे भी लेके जाऊं तो पीछे भी इसी ने इसको डेफिनेटली कहीं यहाँ, कहीं यहाँ, कहीं यहाँ रिस्पेक्ट किया है। इसको ब्रेक किया, ऊपर गया, एक कप एंड पोल की तरह, कप एंड हैंडल की तरह इसने ब्रेक किया। अब ब्रेक करके नीचे आके ये फिर से इन्हीं लेवल्स को टेस्ट करने आ चुका है। अब इसको ट्रेड कैसे कर सकते हैं? अगर ये इसको ब्रेक करके कहीं ना कहीं रिटेस्ट करके इस जोन को ब्रेक करता है, E M A two hundred definitely ये ब्रेक कर देगा। This will be our first target, this will be our second target. और नीचे की तरफ अगर ये at any day 15 minute candle इस जोन के नीचे क्लोजिंग दे देता है, because E M A fifty भी कहीं ना कहीं इसके ऊपर आ जाएगी, तो definitely this will be our first target, this will be our second target. बहुत ही अच्छे लेवल पे दिख रहा है, तो कल हम इसको अकॉर्डिंगली ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगला स्टॉक है बजाज ऑटो। बजाज ऑटो अगर मैं बात करूं तो बजाज ऑटो काफ़ी देर से, अगर मैं एक जोन में देखूं तो चौदह दिन से ये इसी जोन के आसपास भटक रहा है। पहले की अगर मैं बात करूँ तो ये कहीं ना कहीं <clears throat> सात दिन इसी जोन में रहा, ब्रेक करता था ऊपर जाता था, ब्रेक करता था ऊपर जाता था, ऊपर को ब्रेक करता था फिर से नीचे आ जाता था। एक बार फिर से ब्रेक किया, सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से नीचे आ गया। और अब एक बार ब्रेक करके नीचे आ चुका है और ह्यूज बाइंग के साथ इसको ब्रेक करके रीटेस्ट करके ऊपर आ रहा है। अब हम इसको ट्रेड कैसे कर सकते हैं? At any 15 minute candle अगर ये ब्रेक करता है, not in the market early hours, अगर इसको ब्रेक करता है तो this will be our definitely first target, this will be our second target. और अगर ये इस टारगेट को भी ब्रेक करता है, बिकॉज इसमें बाइंग बहुत ही स्ट्रॉन्ग हुई है as auto sector is in strong momentum, अगर ये ब्रेक करता है, ये भी ब्रेक करता है तो पॉइंट एटी परसेंट का हम टारगेट और ले सकते हैं। अगले स्टॉक की बात करूं, 15 मिनट से पहले मैं आपको वन डे टाइम फ्रेम पे आईटीसी पे लेके जाना चाहूँगा। At one day time frame ITC अपने एक बहुत ही क्रूशियल EMA, EMA 200 को ब्रेक कर चुका है और पिछले चार दिन से इसमें रेगुलर सेलिंग आ रही है। और अगर हम इसकी बात करें 15 मिनट इसको ट्रेड कैसे कर सकते हैं, <clears throat> ये अपने जोन को रिस्पेक्ट कर रहा था और कल ब्रेकिंग देके इसको क्लोजिंग दे चुका है। अगर ये इसको कहीं ना कहीं फिर से ब्रेक करता है तो हम कहीं यहीं पे बाइंग करेंगे और पिवट्स का, पिवट का टारगेट ले लेंगे और डेफिनेटली वन टू टू परसेंट का टारगेट हम ले सकते हैं। और अगर ये कल इस लेवल को ब्रेक करता है लाइक दिस, डेफिनेटली ये हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा और ये हमें 200 हमारा सेकंड टारगेट रहेगा, क्योंकि फोर चार दिनों से इसमें सेलिंग आ चुकी है। तो डेफिनेटली एक कोई भी स्टॉक सीधा तो गिर नहीं सकता, ये एक जोन में गिरेगा और आई कैन से वेव्स में। ये वेव वन आ चुकी है, वेव टू की हम वेट करेंगे, ये टू शायद क्रिएट कर सकता है और देन वेव थ्री डेफिनेटली का सेलिंग, और it can be like this also. So हम इसको अकॉर्डिंगली प्लान करेंगे, बट डेफिनेटली कल ये बहुत अच्छे लेवल पे है। That's all for today guys. I will see you guys in the next video. Until then, live your life, live your dreams. Boom.
Yeah, live your life, live your dream.